Hello friends, Naukari Gyan YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, HSSC Clerk भर्ती से संबंधित एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। इसके संदर्भ में एक नोटिस जारी हो चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है आप सभी के लिए जो कैंडिडेट्स क्लर्क लगना चाहते हैं। तो अगर आप क्लर्क भर्ती का इंतजार कर रहे हैं 2019 का, तो आप ये वीडियो अंत तक देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा। उसका फ़ायदा ये होगा कि फ्यूचर में कोई भी अपडेट आता है तो उससे संबंधित कोई भी वीडियो अपलोड की जाती है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुंचता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं ये जो नोटिस है ये आज जो है सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुआ है, ठीक है। और बताया जा रहा है कि जो भी कैंडिडेट्स नए लगना चाहते हैं या HSSC Clerk भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं तो उन्हें कुछ टेस्ट जो है पास करने होंगे, ठीक है। तो ये इसके बारे में पहले बात कर लेते हैं, फिर इसके आगे बात करने वाले हैं हम, ठीक है। तो आप डेट देखेंगे तो 25/3/2019 का ये नोटिस है, ठीक है। आप देखेंगे कि government of Haryana office of director general treasury department की तरफ से ये नोटिस जो है भेजा गया है डाटा मैनेजमेंट सेल को, ठीक है। आगे आप देखेंगे टू जॉइंट डायरेक्टर एडमिन की तरफ से जो है ये ऑल ट्रेजरी ऑफिसर्स के जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनको जो है ये नोटिस भेजा गया है। अब इसमें सब्जेक्ट देख लेते हैं तो इसमें दिया गया है regarding SETC state eligibility test in computer appreciation and applications, ठीक है। जिस तरीके से हमारा एच टेट होता है, हरियाणा टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसके बाद जो टीचर जो है लगते हैं उस टेस्ट को क्वालिफाई करना ज़रूरी होता है। ठीक उसी तरीके से जो है ये कंपलसरी कर दिया गया है SETC state eligibility test in computer appreciation and application, ठीक है। सभी कैंडिडेट्स के लिए, जो कैंडिडेट्स अभी क्लर्क पर वर्किंग हैं या जो क्लर्क बनना चाहते हैं Promotion के तहत, ठीक है, या फिर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के तहत, तो उनको जो है SETC test जो है क्वालिफाई करना होगा, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर सब्जेक्ट में दी गई हैं। अभी आगे देख लेते हैं तो यहाँ पर दिया गया है your kind attention is invited on the subject noted above and general administration department memo number सत्रह स्लैश अट्ठाईस स्लैश दो हज़ार अठारह three G S second dated सत्रह ग्यारह दो हज़ार अठारह कॉपी एनक्लोज्ड। तो सत्रह ग्यारह दो हज़ार अठारह को एक नोटिस जारी हुआ था, ठीक है। उसी के संदर्भ में जो है ये एक बार फिर से जो है नोटिस जारी किया गया है ट्रेजरी डिपार्टमेंट की तरफ से, ठीक है। अब इसमें दिया क्या गया है यहाँ पर देखेंगे, in this connections it is to inform you that as per Haryana government notification bearing number, ये जो नोटिफिकेशन नंबर है, डेट सत्रह ग्यारह दो हज़ार अठारह को नोटिस जो आया था उसके बारे में मैंने बताया कि government has decided that qualifying both the parts knowledge test and typing test of the SETC state eligibility test in computer application shall be compulsory for all the currently working clerks and all those who want to work as clerk on promotion और बाई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर बताया गया है कि <clears throat> जो एस सी टी सी टेस्ट है उसके दो पार्ट हैं, पहला नॉलेज टेस्ट है, दूसरा टाइपिंग टेस्ट है। ठीक है, जो कैंडिडेट्स जो हैं अभी करंटली वर्किंग है क्लर्क के पद पर और जो Promotion के तहत आगे क्लर्क बनना चाहते हैं या फिर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के तहत क्लर्क बनना चाहते हैं, तो उनके लिए जो है एस सी टी सी बिल्कुल अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है, यानी आपको नॉलेज टेस्ट जो एस सी टी सी के तहत जो है कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, दूसरा आपका टाइपिंग टेस्ट भी अच्छा होना चाहिए। ठीक है, अगर आप इनको क्वालिफाई करते हैं तो आपको जो है आगे क्लर्क के पद पर जो है आसीन रहना पड़ेगा। ठीक है, और कौन कौन से पद हैं इसके आगे देख लेते हैं। तो वेदर रेगुलर और कॉन्ट्रैक्चुअल। ठीक है, यहाँ पर बताया गया है या तो आप रेगुलर पद पर हैं अभी क्लर्क के पद पर तो भी आपको S C T C clear करना होगा, या फिर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी अगर आप क्लर्क हैं तो भी आपको एस सी टी सी आपके लिए अनिवार्य कर दिया गया है। और कौन कौन सी पोस्टों के लिए अनिवार्य किया गया है, clerk includes clerk cum computer operator, office associates, clerk cum data entry operator, stenotypist, data entry operator and clerk cum typist. जितने भी ये पद हैं इनको एस सी टी सी जो है क्वालिफाई करना होगा। It has been made mandatory for all the clerks defined above to qualify S C T C with a period of six months by इकतीस ऑफ मई 2019। तो ये नोटिस आया था जो सत्रह ग्यारह दो हज़ार उन दो हज़ार अठारह को आया था। इनको अभी जो है छः महीने का समय दिया गया था। इस छः महीने के अंदर जो है आपको अगर आप क्लर्क पद पर आसीन हैं या फिर रहना चाहते हैं या फिर Promotion के तहत बनना चाहते हैं तो भी आपको जो है छः महीने के अंदर अंदर जो है जो आपका जो है ये S C T C test, state eligibility test in computer application जो है क्वालिफाई करना होगा, जो 11 तारीख को 17/11/2018 को जारी किया गया था। अभी एक टाइप से ये रिमाइंडर डाला गया है कि आपके छः महीने जो है 31 मई 2019 तक जो है कंप्लीट होने वाले हैं, तो आपको जो है अपना जो टेस्ट है एस सी टी सी वो क्वालिफाई करना ही होगा। ठीक है, अगर आप क्लर्क पद पर आसीन रहना चाहते हैं तो यहाँ पर दिया गया है you are therefore requested to give direction to all clerks including data entry operator. तो ये 31 मई 2019 को जो है ये इसका जो समय सीमा है वो समाप्त होने जा रही है। ये छः महीने का समय दिया गया था। ठीक है, ट्रेजरी डिपार्टमेंट की तरफ से, ये अपने डिपार्टमेंट की तरफ से ये है, जितने भी क्लर्क्स पद पर जो आसीन हैं उनको S C T C test जो है क्वालिफाई करना होगा। इनको पहले एक नोटिस 17/11/2018 को भेजा गया था। अभी जो है इनका समय सीमा जो है 31 मई 2019 तक इनको जो है लास्ट टिल तब तक इनको जो है ये S C T C test qualify करना होगा। 17/11/2018 को इनको छः महीने का समय दिया गया था कि छः महीने के अंदर अंदर आपको जो है एस सी टी सी जो है क्वालिफाई करना होगा अगर आप क्लर्क पद पर जो है कार्यरत रहना चाहते हैं। तो अभी ये एज ए रिमाइंडर के तौर पर ये नोटिस डाला गया है। ये ट्रेजरी डिपार्टमेंट को ही जो है अपने विभागों को भेजा गया है। आने वाली भर्ती से इसका कोई संबंध नहीं है। तो जो आने वाले क्लर्क क्लर्क भर्ती है एच एस एस सी के तहत जो आने वाली है, ठीक है, 2019 की, तो उसमें इस चीज़ का कोई भी जो है फ़र्क नहीं पड़ने वाला।
आप फॉर्म विदाउट SETC के भर सकेंगे। लेकिन उसके बाद अगर आपको डिपार्टमेंट मिलते हैं तो उसके बाद आपको जो है SETC qualify करना होगा। जैसे ही आप क्लर्क के पद पर आसीन रहते हैं तो आपको SETC as ए जो है टेस्ट जो है आपको क्लियर क्लियर करना होगा, ठीक है, क्वालिफाई करना होगा। तो नई भर्ती से इस नोटिस का कोई भी संबंध नहीं है, आप चिंतित ना हो, अपनी तैयारी जारी रखें। आने वाले समय में जो है जैसे ही लोकसभा के चुनाव होते हैं उसके बाद आपकी जो है HSSC क्लर्क की जो भर्तियां हैं 2019 की 5000 प्लस वैकेंसियां आने वाली हैं, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी जारी रखें, आने वाले समय में ये भर्तियां होंगी और ना ही इसमें SETC test जो है आपको जो है क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। इसकी आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप बिना SETC के भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और आपको Exam अच्छे से देना होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी कैंडिडेट्स तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके कि ये नोटिस जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है इसका आने वाली क्लर्क भर्ती से कोई भी संबंध नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।